हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका इस YouTube channel R K knowledge electrical में। Electrician theory का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जिसको बहुत कम लोग पढ़ते हैं, AC, DC drive, inverter और UPS. इस टॉपिक से संबंधित Electrician theory के टॉप 25 क्वेश्चन जो है वो इस वीडियो में है। इन सभी 25 क्वेश्चन का एक ऑनलाइन टेस्ट लिया गया था। यदि आपने ये टेस्ट दिया है तो अपने आंसर का मिलान कीजिए। अगर आपने टेस्ट नहीं भी दिया है तो इन सभी 25 क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक समझिए और आने वाले सभी कंपटीशन एग्जाम जो ITI से रिलेटेड है उनमें ये क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण सिद्ध होंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है अपने, UPS में कम बैकअप होने का कारण क्या है? UPS कंप्यूटर में लगने वाला एक उपकरण है, डिवाइस है, जिसके द्वारा कंप्यूटर को मेन सप्लाई अप्लाई की जाती है और ये UPS कंप्यूटर को बिना मेन सप्लाई के 15 से 1 घंटे तक, 15 मिनट से 1 घंटे तक ऑन रखने के लिए काम में आता है, जिससे ज़रूरी डेटा जो है वो सेव कर सकते हैं। UPS का पूरा नाम है अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई। तो UPS कम बिजली या कम बैकअप होने का कारण क्या है? तो यहाँ पर बैटरी की जो एएस क्षमता होती है, UPS में जो बैटरी होती है उसकी एएस क्षमता कम होने के कारण UPS का बैकअप कम होता है। बैकअप का अर्थ है बैटरी का, UPS का मेन सप्लाई ऑफ होने के बाद कितने समय के लिए पावर दिया गया है आउटपुट में, वो UPS का बैकअप कहलाता है। अभी क्वेश्चन का right answer option number B होगा। बैटरी की एएस क्षमता कम होती है तब UPS का कम बैकअप हो सकता है। क्वेश्चन नंबर दो है, DC drive में निम्न स्तर के सिग्नल सर्किट को जोड़ने के लिए परिरक्षित केबल का उपयोग करने का क्या कारण है? DC drive में निम्न स्तर के सिग्नल सर्किट को जोड़ने के लिए परिरक्षित केबल, परिरक्षी बोलते हैं पाइप को, परि-, परिरक्षी किसी धात्विक पाइप को कहते हैं, धात्विक सीट को कह सकते हैं। यहाँ पर केबल की बात हो रही है तो केबल के अंदर जो मेटालिक सीट आती है, तो यहाँ पर क्वेश्चन बताया गया है कि DC drive के अंदर निम्न सिग्नल सर्किट को जोड़ने के लिए परिरक्षी केबल का उपयोग क्यों किया जाता है। तो धात्विक मेटालिक सीट का उपयोग वैसे तो नमी से बचने के लिए किया जाता है, लेकिन यहाँ पर इस DC drive के अंदर जो भी ऑप्शन अपना बेस्ट बैठ रहा है वो आता है कि इलेक्ट्रिक इंटरफेरेंस जो है उनको समाप्त करने के लिए, यानी विद्युत हस्तक्षेप को समाप्त करने के लिए परिरक्षी केबल का उपयोग किया जाता है। यहाँ पर परिरक्षित दे रखा है, परिरक्षी पाइप को बोलते हैं, यहाँ पर परिरक्षित केबल है। तो अभी क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, विद्युत हस्तक्षेप को समाप्त करने के लिए परिरक्षी केबल का उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन है, डीसी मोटर में बल आघूर्ण को समाप समानुपाती कौन सा है? बल आघूर्ण बोलते हैं मोटर के टॉर्क को। डीसी मोटर देखो यहाँ पर तो ये कंफर्म तो नहीं बताया हुआ है कि किस मोटर का टॉर्क पूछा गया है। वैसे आपको बता दें कि डीसी सीरीज मोटर का टॉर्क विद्युत धारा के स्क्वायर के समानुपाती होता है और डीसी शंट और कंपाउंड मोटर का टॉर्क जो है वो आर्मेचर धारा के समानुपाती होता है। यहाँ पर सीरीज मोटर में आर्मेचर धारा के स्क्वायर के समानुपाती है, बाकी के अंदर शंट और कंपाउंड मोटर के अंदर ये आर्मेचर धारा के समानुपाती होता है। अभी ऑप्शन राइट आंसर जो रहेगा अपना वो ऑप्शन नंबर सी रहेगा, आर्मेचर करंट के समानुपाती होता है डीसी मोटर का टॉर्क। वैसे सीरीज मोटर का टॉर्क आर्मेचर के समानुपाती भी होता है और आर्मेचर के स्क्वायर के समानुपाती भी होता है, दोनों कंडीशन आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार नंबर क्वेश्चन है, डीसी सर्किट में पावर कंट्रोलर का कार्य क्या है? किसी भी सर्किट या पैनल के अंदर दो प्रकार के सर्किट बनाए जाते हैं, पावर सर्किट और नियंत्रण सर्किट। यहाँ पर पावर कंट्रोलर सर्किट जो है उनका क्या कार्य है, तो यह है मोटर को ओवरलोडिंग स्थिति से बचा लेते हैं, इसलिए ये पावर कंट्रोलर काम लगाए जाते हैं सर्किट या पैनल के अंदर। ऑप्शन नंबर बी क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट, UPS का पूर्ण रूप क्या है? सिंपल क्वेश्चन है, uninterrupted power supply. Option number C इसका राइट आंसर आ जाएगा। हिंदी में बोला जाता है अबाधित शक्ति आपूर्ति, यानी UPS का पूरा नाम जो है वो अबाधित शक्ति आपूर्ति हिंदी में है, इंग्लिश में uninterrupted power supply. Option number C question का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर छः है, ड्राइव सिस्टम में किस प्रकार की संवेदन इकाई कार्यरत है? संवेदन बोले तो सेंसिंग डिवाइस जो है वो कौन सी होती है ड्राइव के अंदर? तो सभी ड्राइव के अंदर देखिए, ये ड्राइव जो है चाहे वो AC drive हो चाहे DC drive हो, ये सभी ड्राइव मोटर की स्पीड कंट्रोल के लिए मोस्टली उपयोग ली जाती है। तो यहाँ पर DC DC sorry drive system में किस प्रकार की सेंसिंग इकाई कार्यरत होती है? तो ड्राइव सिस्टम के अंदर स्पीड सेंसिंग डिवाइस जो है वो काम करती है, यानी गति संवेदन इकाई जो है वो कार्यरत रहती है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा, गति संवेदन इकाई कार्यरत रहती है। क्वेश्चन नंबर सात है, डीसी ड्राइव में बेसिक ऑपरेटर पैनल पर एलसीडी का उपयोग क्या है? पूरा नाम है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। पैनल के ऊपर एलसीडी टाइप मीटर या एलसीडी क्यों लगाई जाती है? तो सभी मीटर या एलसीडी जो है वो सभी पैरामीटर को देखने के लिए होती है कि एम्पियर कितना है, वोल्टेज कितना है, पावर फैक्टर कितना है, ये सब कुछ इस टाइप के पैरामीटर को देखने के लिए एलसीडी लगाई जाती है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पैरामीटर की निगरानी करने के लिए इस टाइप के एलसीडी जो है पैनल पर लगाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, डीसी ड्राइव के नियंत्रण पट में जोग कुंजी का उद्देश्य क्या है? जोग स्विच जो है ये इंचिंग सर्किट के अंतर्गत आता है।
इंचिंग सर्किट वो होता है जो किसी भी मोटर को कुछ क्षण के लिए चलाकर देखने के लिए प्रयोग होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन का right answer option number B आ जाएगा। इंचिंग सर्किट के लिए अपन जोग कुंजी का या जोग स्विच का उपयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है, यदि आईएसआई के अनुसार घोषित वोल्टेज 240 वोल्ट हो तो न्यूनतम अनुमानित एकल चरण कार्यशील वोल्टेज क्या होगी? यानी सिंगल फेज का अनुमानित न्यूनतम एकल चरण यानी न्यून कम से कम सिंगल फेज का अनुमानित वोल्टेज जो है वो क्या रहेगा या कार्यकारी वोल्टेज क्या रहेगा। देखिए सिंगल फेज की लाइन है, लो वोल्टेज लाइन है, तो लो वोल्टेज लाइन यानी इनके अंदर अपन वोल्टेज के अंदर पाँच प्रतिशत का उतार चढ़ाव जो है वो मान्य होता है। तो इस क्वेश्चन में न्यूनतम पूछा गया है, तो आप 240 का पाँच प्रतिशत निकालेंगे तो ये लगभग आपके बारह बारह प्रतिशत आएगा या बारह वोल्टेज आएगा। ये बारह वोल्टेज आप 240 में से माइनस कर देंगे तो 228 वोल्टेज लगभग इसका आंसर आएगा। अगर यहाँ पर आपसे न्यूनतम नहीं पूछकर अधिकतम पूछा जाता, जैसे यहाँ पर क्वेश्चन में न्यूनतम नहीं देकर यदि अधिकतम दिया जाता तो फिर आप इस क्वेश्चन में 240 के अंदर यदि 12 जोड़ देते हैं तो दो सौ बावन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता। अभी यहाँ पर क्वेश्चन में न्यूनतम पूछा गया है इसलिए 240 में से 12 घटाएंगे तो क्वेश्चन का राइट आंसर 228 आ जाएगा। फिर से देख लीजिए कैसे किया गया है। लो वोल्टेज की लाइनों में पाँच प्रतिशत का वोल्टेज या उतार चढ़ाव जो है टॉलरेंस मान्य होता है, तो 240 का पाँच प्रतिशत आप निकाल लीजिए, 240 मल्टीप्लाई पाँच डिवाइड बाई सौ आप करते हैं तो क्वेश्चन का जो आंसर है इसका वो 12 वोल्टेज आता है। 240 में से 12 घटाएंगे तो 228 आ जाएगा। अधिकतम पूछता तो जोड़ देते और दो सौ बावन क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाता। क्वेश्चन नंबर 10 है, डायनेमिक्स और ट्रांजिएंट प्रकार के ड्राइव का वर्गीकरण कौन सा है? ऑप्शन इसका सही नहीं दिख रहा है, मैं बोल के बता देता हूँ। ऑप्शन जो है वो है परिवर्तनीय स्थिति नियंत्रण ड्राइव यानी वेरिएबल पोजीशन कंट्रोल ड्राइव जो है वो डायनेमिक्स और ट्रांजिएंट प्रकार के ड्राइव का वर्गीकरण होता है। तो ऑप्शन नंबर ए क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, इलेक्ट्रिक ड्राइव सिस्टम में किस पावर मॉड्यूलेटर का उपयोग किया जाता है? तो इस प्रकार के इलेक्ट्रिक ड्राइव के अंदर अपन साइक्लो कन्वर्टर का प्रयोग करते हैं जो एसी टू एसी कन्वर्टर भी कहलाता है। साइक्लो कन्वर्टर इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, एडी करंट ड्राइव के लिए किस नियंत्रण प्रणाली का उपयोग किया जाता है? तो एडी करंट ड्राइव के लिए अपन स्लिप कंट्रोल जो है, स्लिप कंट्रोल कंट्रोलर जो है उनका उपयोग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, ऑपरेशन के मोड के अनुसार किस ड्राइव को वर्गीकृत किया गया है? चलने के या प्रचालन के आधार पर जो ड्राइव होते हैं उसका जो प्रकार है इनमें से कौन सा होता है? तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। निरंतर ड्यूटी ड्राइव क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट चौदह नंबर क्वेश्चन है, UPS पूरे लोड के साथ ट्रिप करने का क्या कारण होता है? एक UPS फुल लोड के साथ में ट्रिप हो जाता है, इसका क्या कारण है?
तो ये कारण है उसकी जो ओवरलोड रिले है उसकी सेटिंग गलत कर रखी है, यानी गलत ओवरलोड सेटिंग के कारण UPS फुल लोड पर ट्रिप हो जाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अच्छा क्वेश्चन है, इसको ध्यान से समझिए। क्वेश्चन है कि वोल्टेज और एम्पियर प्रति घंटे की गणना करें यदि समांतर में जुड़े चार सेल 1.5 वोल्ट के हैं और 8 एएच के रूप में रेट की गई है। देखिए दोस्तों, जब भी इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं तो यहाँ पर चार सेल 1.5 वोल्ट और 8 एएच के हैं, यानी ये आपको जो वोल्टेज दे रखा है ये एक सेल का वोल्टेज है 1.5 वोल्टेज और उसकी एएच जो है वो 8 एएच है। अभी इनको समांतर में जोड़ा गया है तो समांतर के अंदर इनका सबका वोल्टेज समान होता है, इसलिए इनका जो चारों सेलों का जो टोटल वोल्टेज आएगा वो 1.5 वोल्टेज ही आएगा। और आप देखेंगे तो इन सभी में एक ही ऑप्शन के अंदर 1.5 वोल्टेज है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर यही हो जाएगा। अगर दो भी होते तो आप जो है इसकी एएस क्षमता से भी पता कर सकते थे। जब भी सेल समांतर में जुड़ते हैं तो उसकी एम्पियर क्षमता बढ़ती है और वोल्टेज क्षमता में कोई परिवर्तन नहीं होता है, और जब भी श्रेणी में जुड़ते हैं तो वोल्टेज क्षमता बढ़ती है और एम्पियर क्षमता में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। क्वेश्चन के अनुसार समांतर क्रम में सेल जुड़े हुए हैं तो एम्पियर क्षमता सेलों की बढ़ जाती है। चार सेल है तो आठ इंटू चार कर देंगे हैं तो थर्टी टू ए एच जो है इस सेल की या इस बैटरी की जो है ए क्षमता हो जाएगी। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है कि DC drive की तुलना में AC drive का क्या फ़ायदा होता है। DC drive की तुलना में AC drive जो है वो उनकी स्थापन लागत और परिचालन लागत जो है वो कम होती है, इसलिए क्वेश्चन का right answer option number B आ जाएगा। स्थापना और चलाने की लागत जो है वो AC drive के अंदर कम आती है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, DC drive में बीओपी का पूर्ण रूप क्या है, बीओपी का पूरा नाम क्या है? तो बेसिक ऑपरेशनल पैनल इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा, basic operational panel. Next अठारह नंबर क्वेश्चन है, किसी ड्राइव में V upon F यानी वोल्टेज और फ्रिक्वेंसी के अनुपात को स्थिर बनाए रखना क्यों आवश्यक होता है? तो इस टाइप के वोल्टेज और फ्रिक्वेंसी के अनुपात को फिक्स बनाए रखना या स्थिर बनाए रखने के लिए इसलिए आवश्यक है कि सभी गति पर रेटेड टॉर्क जो है वो अपन बना सकें, रेटेड टॉर्क स्थिर रख सकें। तो टॉर्क को स्थिर रखने के लिए वोल्टेज और फ्रिक्वेंसी के मान में स्थिरता बनाए रखना आवश्यक है। ऑप्शन नंबर ए क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, एसी और डीसी मोटर में गति नियंत्रण के लिए कौन सी नियंत्रण प्रणाली बहुत कम बिजली की खपत करती है? तो इलेक्ट्रॉनिक टाइप जो है वो अपनी DC drive ही है जो बिजली की बहुत कम खपत करती है। ड्राइव नियंत्रण प्रणाली के द्वारा यदि आप मोटर की स्पीड कंट्रोल करते हैं तो उसमें कम बिजली खपत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उद्योगों में किस प्रकार की machine multi motor electric drive के साथ प्रदान की जाती है? तो इस प्रकार की उद्योगों के अंदर अपन रोलिंग मशीन होती है, घुमाने वाली मशीन होती है, तो रोलिंग मशीन क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, एक डिस्चार्ज सेल के आंतरिक प्रतिरोध में क्या प्रभाव होता है? तो डिस्चार्ज सेल का जो इंटरनल रेजिस्टेंस है, आंतरिक रेजिस्टेंस है, वो बढ़ जाता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी कि उसका आंतरिक प्रतिरोध जो है वो बढ़ जाता है। चार्जिंग के अंदर ये इंटरनल रेजिस्टेंस जो है वो घट जाता है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, सर्वो वोल्टेज स्टेबलाइजर का उपयोग कहाँ होता है? तो सर्वो वोल्टेज स्टेबलाइजर जो है वो फोटोकॉपी मशीन में प्रयोग होते हैं। सर्वो वोल्टेज स्टेबलाइजर इसका नाम इसीलिए रखा गया है क्योंकि इस स्टेबलाइजर के अंदर सर्वो मोटर प्रयोग होती है। तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि सर्वो मोटर किस प्रकार के स्टेबलाइजर में होती है। तो फोटोकॉपी के साथ में जो स्टेबलाइजर लगता है उसके अंदर सर्वो मोटर उपयोग की जाती है।
क्वेश्चन नंबर तेईस है, UPS में कौन सा हिस्सा इनपुट वोल्टेज के विफल हो जाने के मामले में निरंतर आउटपुट वोल्टेज की आपूर्ति करता रहता है? तो वो बैटरी यूनिट होती है। मेन सप्लाई ऑफ होने के बाद में बैटरी यूनिट जो है वो सप्लाई करती रहती है। सिंपल क्वेश्चन था। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, DC drive का नुकसान क्या होता है? DC drive का एक ही नुकसान है कि उस क्षमता की मोटर के लिए AC drive से अधिक महंगी होती है, इसलिए DC drive का एक बड़ा नुकसान है। लास्ट क्वेश्चन टेस्ट का है या वीडियो का लास्ट क्वेश्चन आप देखिए, इलेक्ट्रिक ड्राइव क्या है? तो इलेक्ट्रिक ड्राइव जो होती है वो मोटर को कंट्रोल करने के लिए एक विद्युत यांत्रिक उपकरण होता है। ऑप्शन नंबर सी क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा, मोटर को नियंत्रित करने के लिए एक विद्युत यांत्रिक उपकरण है। आपके इस टेस्ट में कितने क्वेश्चन सही हुए हैं तो कमेंट करके वीडियो के नीचे जरूर बताइए। तो ये Electrician theory का एक महत्वपूर्ण टॉपिक एसी और DC drive, inverter और UPS से संबंधित टोटल पच्चीस क्वेश्चन थे। I think आपको ये अच्छे लगे होंगे।